गोपालगंज विलुप्त प्रजाति के ऊंटों की तस्करी में पुलिस का करप्शन सामने आया है। पकड़े गए ऊंटों को छोड़ने के नाम पर पशु तस्करों से अकाउंट में पैसे लेकर मोलतोल किया गया। उसके बाद नगर थाने में प्राथमिकी दर्ज कर पशु तस्करों को जेल भेज दिया गया। एसपी स्वर्ण प्रभात के आदेश पर नगर थाने में इस मामले की प्राथमिकी दर्ज कराई गई है, जिसमें थाने के चौकीदार बीरेंद्र यादव, दलाल अंकित तिवारी और पशु तस्कर के रिश्तेदार यूपी के बागपत जिला निवासी दानिश मियां को पुलिस ने अभियुक्त बनाया है। चौकीदार बीरेंद्र यादव फरार है। पुलिस उसकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही है। वहीं इस पूरे करप्शन में पुलिस के एक बड़े अधिकारी की भूमिका संदिग्ध है, जिसकी जांच खुद एसपी कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि नगर थाना के अरार मोड़ के पास प्रशिक्षु डीएसपी संदीप कुमार द्वारा पिछले माह 11 जून को राजस्थान से तस्करी कर लाए गए विलुप्त प्रजाति के 19 ऊंटों को जब्त किया था। इस मामले में चार पशु तस्करों को गिरफ्तार भी किया था। इसमें उत्तर प्रदेश के मथुरा जिला निवासी जुनैद खान, शाहनवाज और हरियाणा के नूह मेवात के जुनैद खान और साहिल शामिल थे। राजस्थान से तस्करी कर सभी ऊंटों को मुजफ्फरपुर ले जाया जा रहा था, जहां से इन सभी ऊंटों को दूसरे राज्य में सप्लाई की जानी थी। पुलिस ने इस मामले में नगर थाने में प्राथमिकी दर्ज कर सभी ऊंटों को मोतिहारी फाटक में भेज दिया। इसी मामले में पशु तस्करों को छोड़ने के नाम पर थाने के चौकीदार बीरेंद्र यादव के जरिए पैसे का लेन देन किया गया था। 11 जून से मामले को दबाने की कोशिश की गई, लेकिन एसपी को जैसे ही इसकी जानकारी मिली उन्होंने तत्काल एफआईआर दर्ज कराने का आदेश दिया। ऊंट तस्करी के केस के आईओ सह पुलिस अवर निरीक्षक रामप्रीत गुप्ता ने इस मामले में नगर थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। रामप्रीत गुप्ता अपने बयान में कहा कि गुप्त सूचना मिली कि ऊंटों को छुड़वाने के नाम पर पैसे की लेन देन की गई है। जांच के दौरान थावे में मिले पशु तस्कर के रिश्तेदार यूपी के बागपत जिला के केतीपुरा निवासी दानिश मियां से पूछताछ की तो करप्शन का मामला सामने आया। पशु तस्कर के रिश्तेदार ने पुलिस को बताया कि ऊंट तस्करों को छोड़ने के लिए नगर थाने के चौकीदार बीरेंद्र यादव ने डेढ़ लाख रुपए की मांग की, जिसमें तीस हजार और पचास हजार रुपए दो बार में करके बैंक खाते में भेज दिए थे। बाकी के पैसे का मोलजोल चल रहा था। इसी मामले में केस के आईओ ने चौकीदार बीरेंद्र यादव, अंकित तिवारी और पशु तस्कर के रिश्तेदार दानिया मियां को अभियुक्त बनाते हुए छापेमारी शुरू कर दी है। वहीं पुलिस ने जिस ट्रक से ऊंटों को बरामद किया था, उस ट्रक के सभी आठ चक्काए को खोल लिया गया और दो बैटरी को भी खोलकर बेच दिया गया। कोइनी मेले में ट्रक लगाने के बाद चक्का और बैटरी को खोला गया।
मामले में चौकीदार और थाने के दलाल भितभेरवा निवासी विपिन तिवारी के पुत्र अंकित तिवारी का नाम आया। पुलिस कस्टडी में जब्त किए गए ट्रक के चक्का और बैटरी को कैसे खोलकर बेच दिया गया, यह भी बड़ा सवाल है। इनके पीछे किस पुलिस अधिकारी का हाथा था और किसके इशारे पर चौकीदार ने इतना बड़ा कदम उठाया, यह खुलासा चौकीदार की गिरफ्तारी के बाद पूछताछ होने पर ही हो सकेगा।
नगर थाना अंतर्गत एक चौकीदार के द्वारा रिश्वत लेने का मामला आया था और इसमें जांच कराई गई थी और यह मामला सत्य पाया गया है और उक्त चौकीदार के विरुद्ध भ्रष्टाचार अधिनियम में और अन्य धाराओं में प्राथमिकी दर्ज की गई है और जो साइबर डीएसपी हैं उनको इस केस का अनुसंधानक बनाया गया है और ये केस अनुसंधान अंतर्गत है और इसमें आगे भी जो भी विधि सम्मत कार्रवाई है वो की जाएगी।